आपको बताते चलें कि जारकंड के मुख्यमंत्री एमन्सुर इंज ने गिराफतार कर लिया गया है वो इस वक्त एडी के कस्टडी में हैं लेकिन उससे पहले उन्होंने एक वीडियो मैसेज जो है वो जरूर लोकों के सामने लाया और क्या है वो वीडियो मैसे जरावी देखें मुझे एडी गिराफतार करने आई है दिन बड हमसे पूश्तार करने के बाद समय बिताने के बाद सौनियों द्धंग से मुझे गिराफतार करने का उनलोग में हैंसला सुनाया और किस विशह पर ऐसे बिशह पर जो चीज़ें मुझसे जुड़ी ही नहीं मुझ पर साड़े आठ एकड़े जमीन का मालिक होने का इनका दावा है और भुयारी जमीन किया जो जमीन कभी बिक्ती ही नहीं और कहीं सबूत नहीं मिला दिल्ली में भी इन लोगों ने छावे मार कर हमारी जो चवी खराब करने की कोशिस की और आज अंतोगत्वा ये सुनिजे तरीके से दिन भर ये योजना बत तरीके से आये समय काटे और उनको पता है कि साम के बाद कोट कचरी बंद हो जाता है और उन लोगों ने अपने कैस करने का दोी सुनाया है है मैं कोट करिए शचनानम पर एक बिलकुल मांने के साथ उसका सम्मान करता हूं अभी मैं पर में जा रहा हूं लेकिन मुझे नहीं लगता है कि मुझे इतना वक्त मिलेगा क्योंकि आपको पता है कि विवस्थाएं देश के अंदर किस तरीके से चलती हैं आज एक लोगप्रिय सरकार एक आदिवासी अपने ताकत के बल पर जीत कर सरकार बना कर राज की जनता का सेवा करना था आज लगता है ये सामानती विचारों के साथ और ऐसे तंत्रों के साथ जो निर्दोस लोगों को गरीव निरिख आदिवासी दलीद पिचड़ों के उपर जो अत्यचार करते हैं उनको मजबूत भी करेंगे और उनके लिए संगर्ष भी करेंगे आज मुझे संभावता ये लोग अपने कब्जे में ले लेंगे मुझे उसका चिंता नहीं है सीवु सुरें का मैं बेटा हूँ संगर्ष हमारे खून में है और संगर्ष करेंगे लड़ेंगे जीतेंगे और जिस मनसुबी के साथ आज मुझे अरेस्ट करने का इन लोग ने ने लिया है और आपको हम बता दें बड़ा अश्यर की बात है अभी मैंने जमीन को लेकर उन्होंने मुझे पर आरोप लगाए और मुझे अरेस्ट कर रहे हैं जहां पर दूर दूर तक मेरा कोई भी नाम कहीं से नहीं बलकि जो लोग जाली कागच बनाकर और जिनके फरजी सिकायत के अधार पर मुझे आज गिरफतार करने का एक सड्यंत रजकर ये काम्याब हो रहे हैं और मुझे पुरा विश्वास है आज नहीं कर सत्त की विजय होगी साथियों समय में बहुत कम समय में ये मैं वीडियो बना रहा हूँ एक जो अभी हाल में राजनितिक सड्यंत का सिकार गिहार हुआ है अब ये दूसरे राजनितिक सड्यंत का सिकार जार्खन को बनाना चाहते हैं लेकिन आप अस्वस्त रहें हेमन सुरेन जार्खन के हर एक वेक्ति के दिल में है हर एक नोजवानों के दिल में है, हर एक बजुर्गों के दिल में है, हर एक बच्चों के दिल में रहेगा और जिस तरीके से बुड़े बजुर्ग के सेवा करते हुए, नोजवानों को रोजयार देते हुए अपने महिला सस्थिकरण को लेकर हमने काम किया, रोजयार सिर्जन को लेकर काम किया, वो एक लंबा इतिहास लिखेगा, एक लंबा लकीर के रुख में मैं इसे, आज संभावता है ये इस लकीर को और ना खिचने दे मुझे, लेकिन आप अस्वस्त रहे, सत्त की कभी हार नह नहीं होती, ये मुझे जरूर थोड़ा बिचली तभी करने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन ये बहुत जाला दिन तक चलेगा नहीं, लेकिन जब हम अगली लडाई के लिए तैयार होके आएंगे, तो इस मर्बूती के साथ आएंगे, कि दुबारा इस तरीक के सड़यन करने वाले, आगे से इस तरीकी के कदम उठाने से भी हजारों बार इनको सोचना पड़े, धन्यवाद साथियों, जोहार, और कल सुबह अगबार के माध्यम से, टीवी चैनलों के माध्यम से संभावता, आप सब लोग को इस बात की खवर होगी, कि आज हेमन सुरें गिरफतार ह हो गया, और हमारे जो विरोधी लोग हैं, वो अपने नापाक इरादे पर अभी काव्याब हो रहे हैं, इस पर अपना पीठ ख़त पाएंगे, और मैं जानता हूँ, जारकन की जनता, काफी समयदंसी है, और कर्मत है, और हम अपनी इमानदारी के साथ, अपनी लड़ाई को जारी रखे गे, और मैं उम्मीद करता हूँ, कि हमारे इस लड़ाई में आपका भी पुरा सहियो मुझे पराप्त होगा, धन्यवाद जोहाद, तो जारकन के पुर्व मुक्यमंत्री अमनसुरिम को सुन रहे थे, आप ये वीडियो उस वक्त की है, जब उन्हें गिरफतार करने के लिए टीम जो है, वहाँ पर मौझूती घंटों की पूछताज के बाद उन्हें गिरफतार किया गया, लकिन उससे पहले ये वीडियो मैसेज उनकी तरफ से रिकॉर्ड किया गया, जारकन की जनता के लिए